अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको मेरे अगले नोटिफिकेशन्स वीडियो के मिलते रहे तो आज अब है इस वीडियो में बैक एकसाइज को डिसकस करने वाले चाप्टर 4 का पार्ट 3 है यह तो ज्यादा टाइम वेस ना करते हुए वीडियो को सीधे ही शुरू करते हैं लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक सजेशन देना चाहूंगा कि इस वीडियो को देखने से पहले चैप्टर 4 का पार्ट 1 और पार्ट 2 जरूर देख ले और एक वीडियो मैंने इस से पहले जो पोस करें और उन्षा पहरें पहरें अपर सेवा अधार वीडियो को जब आप देखेंगे तो बहुत si बइनेकटी वाइंगे अग उनसब इमन्सबी वीडियो जब ड्रख वीडियो के जंए अब सीधें इनको देख सकते हैं तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं आतो ही मतलब बैक एक्सराइज है इसमें मैं प्राक्टेस करनाई है यह हमारी टेप नंबर फोर है प्राक्टेस तुरुफ सेप स्पोर्ट्स यह सेवन स्पोर्ट्स के नाम दियो हैं इसमें और पहले जो क्वेशन है ले स्पोर्ट को और प्राक्टीत लेंतरी और मतलब इंटिरियर स्पोर्ट्स जो हम घर के अंदर प्राक्टिस करते हैं लव फिल्म घर के अंदर है मतलब आसकट एक्स्टीरियर में है अब इसको वस ऐसे ही हम आगे लेते जाएंगे स्पाइज में मैं ते अंदर नहीं कर सकते बहार है यह एक्सिरियर में lah PB ST in लोर अर्डिनेतियर इंठीरर ल व्यॉलो इंठीरियर लॉ जागिंग एक्सिरियर लदयिस एक्सिरियाइ कंप सिरिय तो यह कुछ जो है यह पहले question में था, इसमें आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना है कि आपको अच्छे सेन के meaning पता होने चाहिए, यह मेरी tip number one पे है, basis, कि vocabulary आपकी strong होनी चाहिए, grammar आपकी strong होनी चाहिए, अब grammar के base पही हमारी आग्ये की exercises होंगी, जैसे कि अब चलते हम second question पे, कम लेते हैं अब एक UA due और दला, अब आपको अगर यही नहीं पता होगा, कि UA due और दला होता क्या है, तो फिर आप इसको कैसे यूज़ कर पाएंगे, अगर आपको यह नहीं पता है, तो आप मेरे chapter 4 के part 1 और part 2 को जरूर देखें पहले, grammar को समझे, vocabulary को याद करें, त इनको यह concept का पता है, वो बहुत आसानी से इसको पकड़ लेंगे, पियर डैश गिटार में यह डैश बातरी, अब यह हमने जो passage पड़ा था part 1 में, यह उसके आधार पर है, question, उसमें जो हमने चीज़ों को read किया था, और grammar को रिया, किया है, उसके बेस पर यह questions है, अब हमे होता है, यह singular है, plural है, इस सब के basis पे हमें द्यू, दला, यह सारी चीज़े बतानी है, और यह सारी चीज़े जिसको बिल्कुल भी basis नहीं पता है, उसको कोई टैंचल लेने के जरूरत नहीं है, मेरे चैनल पे सारी वीडियो अप्लोडेड हैं इसके बारे में, chapter 1 से आप start कर सकते हैं, और part 1, part 2, ऐसे करते करते हैं, आप chapter 4 पे महुचेंगे, तो बिल्कुल आपको concepts clear हो जाएंगे, practice हो जाएगी, और आप बिल्कुल अच्छे से इसको कर पाएंगे, लेकिन उन सब वीडियो को देखने से पहले, एक वीडियो आप जरूर देखें, 5 tips वाली, यह कि उन tips को जब आप follow करके वो वीडियो देखेंगे, steps को, तो आपका जो पढ़ने की जो ability है, वो बहुत अच्छी हो जाएगी, French की, अब complete है, अब एक यूए द्यू दला, अब इससे complete करना है, पियर, गितार, गितार के साथ आएगा, दला, क्यों आएगा, क्योंकि यह feminine है, और singular भी है, तो इसमें आजाएगा, पियर, यूए दला, गितार, मे, बट, मे मतलब बट, यह, आए, यूए दला, बातरी, अब ड्रम में भी इसमें बातरी को भी दला ही लिखेंगे, क्योंकि वो feminine singular है, फिर एरिक पियानो के साथ लगाना है, हमें, एरिक यूए द्यू प एसान आमी मतलब हिस फ्रेंड, यूए दला ट्रॉम्पित, लगो ट्रॉम्पित बचाता है उसका जो फ्रेंड है, लपैर दसोफी, दफादर ओफ सोफी, इसके साथ आपकी ट्रांसलेशन की भी प्रैक्टिस हो रही है, साइड बाइ साइड बाइ साइड, लग फादर ओफ दू वाइलन, इसमें भी वाइलन आएगा, दोनों ही मैस्कुलेन सिंगिलर है, अब चलते हैं, थर्ड क्वेस्चिन की और, थर्ड क्वेस्चिन का भी यह, तो इसी के साथ हम चलते हैं, थर्ड पार्ट पर इसके, जो की है, ऐल्स डैश रोलर, इसमें आएगा, अब ऐल्स जाश रोलर, मतलब वो रोलर स्केटिंग कर रही है, क्या कर रही है, स्केटिंग कर रही है, करने को क्या बोलेंगे, तुडू, तुडू को फ्रेंच में क्या बोलेंगे, फेर, बिल्कुल ऐसे असानी से करते जाओ गया, फेर, द्यू रोलर, फेर, द्यू रोलर, और मैं आवशक्ता नहीं समझता हूं और अगर भी आपको कहीं दिक्कत आती है तो आप जो मुझे मेल ख़ते हैं और कमेंट में बता सकते हैं इजुंएंट दो गॉल्फ इंजुंएण दो गॉल्फ क्यों इजुएंट क्योंकि वो गॉल्फ खेल रहा था क्या खेल रहा था गॉल्फ और गॉल्फ क्या कर रहा था खेल रहा था खेलने को काईगा इजुएंट इसलिए जुएंट आएगा बाकी तो इजुए मतलब वब आएगा और द्यू लग जाएगा इसके साथ द्यू गॉल्फ क्योंकि मैस्कुलिन सिंगलर ही त्यू डैश वोईल वोईल कर रहा है इसमें आएगा कर रहे हो तो फिर दला वोईल मुझे लगता है यह आपको बिलकुल अच्छे समझ आ गया होगा इसे के साथ अब चलते हम फोर्थ क्वेस्चन पर यह फोर्थ क्वेस्चन कुछ भी नहीं है सिरफ एक इमाजिन करना है कि हम एक फॉर्म भर रहे हैं और इसको हमें भरना है यह एक एक्जाम्पल के तौर पर हमें दिया गया है नॉम प्रिनॉम मतलब नेम और वो लास्ट नेम लिखना है हमें लेकिन इसमें न उल्टा होता है नॉम में हमें वो लिखना होता है अपना लास्ट नेम और प्रिनॉम में फॉर्स नेम जैसे कि for example Donald Trump है तो Trump Donald आएगा इसमें नॉम में Trump और प्रिनॉम डॉनल्ड एज में अपनी एज लिखनी है देट दानाइस सेंस मतलब डेट आप बर्थ लिखनी है नैशनलिटी लिखनी है जेंडर लिखना है अपना अड्रेस फिर सिटी फिर टेलेफोन नंबर फिर कूरियल फिर अक्टिविटिस कौन से अच्छे लिखती है मतलब होबी यहां पर अपनी फोटो चिपकानी है जहां पर एक गर्ल की फोटो है फिर स्पोर्स कोन से खेलते हो प्रक्टिस करते हो सूड़ यह एक फॉर्म है इसको आपको भरके देखना है अपने बुक में और हो सके तो आप जैसे भी मुझे मेल करें बी थरी फोर सेक्स नाइन जिरो वान एडडिड जीमील डॉट कॉम पर उस पर मैं यह चेक करना चाहूंगा आपका जो भी इंट्रेस्टेड हैं करने के लिए वो मुझे मेल कर सकते हैं जो चेक करवाना चाहते हैं कि मैंने सही कर रहा हूं के नहीं इस एक्सेसाइस को भी पहले भी था हो एक्सेसाइस को मैंने पहले यह फिसिलीटी नहीं दी थी लेकिन आब मैं दे रहा हूं आप पहले यह भी भीद सकते हैं अब ये भरने के लिए grammar में मैंने समझा था जिसने grammar नही इसको ये समझ में नहीं आई हो लिवर के होता है अब लिवर होता है हमारा masculine लेकिन यहाँ पर s है तो masculine plural हो गया इसलिए यह लग जाया q-u-e-l-s Qwells second चलते है nationality nationality उसमें example में दिया हुआ था grammar में बैसे भी लेकिन आपना और फीमेले वाल्द फीमेन है फीमेल नहीं फैमिन है और singular है क्योंकि इसमें s नहीं लगा हुँ है तो इसलिए इसमें आ जाएगा q u e double l e फिर N-Mua Someno, इसमें क्याल आ जाएगा सिंगल L के साथ, क्योंकि मैस्कलिन की बात हो रही है, और सिंगलर है, फिर इंस्ट्रुमेंट में भी सिंगलर आ जाएगा, और मैस्कलिन है, इसलिए वो क्याल आ जाएगा, सिंगल L वाला, फिर फिफ्थ पार्ट, डाश सौंते कूलिय फिर कौन से आपको कलर्स फिवरेट है, कलर्स में ये आ जाएगा हमारा, डबल L येस वाला, क्योंकि ये फैमिनिन, प्लूरल की बात हो रही है, फिर सिक्स्थ क्वेस्चिन हमारे करने वाला नहीं है, क्योंकि ये एकुते एर एली है, ये उसको सुन कर आपको मैच करना होत होती है, वह यहां पर मैं अभी तो नहीं करा सकता हूं